डियर स्टूडेंट्स, चलिए हम लोग चलते हैं क्लास नाइन्थ के लिए।
नौ हजार के हौ।
क्लास नाइन्थ के लिए सब्जेक्ट मैथ को पढ़ाना शुरू करते हैं। डियर स्टूडेंट, जैसा कि जानते हैं, हम लोग नाइन्थ क्लास को NCERT के बुक को फॉलो करते हुए CBSE वालों के लिए हम इंग्लिश में लेकर हर डे पर डे वीडियोस ला रहे हैं अभी फ़िलहाल, जिसमें हम लोग अभी पॉलिनोमियल चैप्टर को पढ़ रहे हैं।
भगवान
पॉलिनोमियल में एक्सरसाइज 2.4 के तक के क्वेश्चन को हम लोगों ने डिस्कस किया है। चलिए आइए हम लोग अब चलते हैं एक्सरसाइज 2.5 के क्वेश्चन के लिए। सबसे पहले हम लोग थ्योरी के तौर पे कुछ क्वेश्चंस करते हैं, ठीक है। अब थ्योरी के तौर पे कुछ क्वेश्चंस हम लोग करेंगे तो इसमें क्या पढ़ने वाले हैं उसके लिए हम लोगों को कुछ फार्मूला ज़रूरत होगा। तो हम लोग फार्मूला जो पढ़ेंगे वो Algeneric Identities के रूप में पढ़ेंगे, Algeneric Identities, ठीक है। तो अब Algeneric Identities में हम लोग कौन-कौन से फार्मूला देखेंगे, आप इस फार्मूले को वीवीआई, ये क्या है, तो वीवीआई पॉइंट से आप इनको ज़रूर से ज़रूर याद कर लीजिए और फिर हम लोग इसको एक्सरसाइज 2.5 में यूज करेंगे, ठीक है। तो पहला कुछ इस तरीके से मिलता है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। अगर ऐसा अलजेब्रिक एक्सप्रेशन रहेगा तो इसको हम लोग फार्मूला पे तोड़ते हैं, A square plus B square plus two A B, या फिर इसको हम लोग A square plus two A B plus B square भी बोल सकते हैं। तो ये हम लोग को या का चिन्ह है, आप या तो ये भी लिख सकते हैं, ये भी लिख सकते हैं, दोनों का दोनों सही है, ठीक है। चलिए अब हम लोग दूसरा, दूसरा फार्मूला देखते हैं कि दूसरा फार्मूला क्या है। तो इसका होता है ए माइनस बी का होल स्क्वायर। क्या होता है फार्मूला, तो A square plus B square minus two A B, या फिर लिख सकते हैं A square minus two A B plus B square, ठीक है।
हाँ तो बाजी कहता तब ना।
ये भी लिख सकते हैं, ये भी लिख सकते हैं। चलिए फिर अगले बढ़ते हैं अगले फार्मूला की तरफ, फार्मूला नंबर थर्ड कुछ इस तरीके से है। अगर पता है हमको A square minus B square रहेगा, A square minus B square रहेगा, तब हम लोग कैसे करेंगे, A plus B
है एगो बाछी। खोजैत हइये है बाछी। एगो बाछी हम दे देबै गिरतै तो दे देबै ओकरा।
A minus B, ठीक है, यानी कि ए प्लस बी एक माइनस, यानी कि जब A square minus B square रहेगा दोस्त, तो हम लोग इसको प्लस और माइनस में तोड़ देते हैं। आप या तो माइनस को पहले भी रख सकते हैं, यानी इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं A minus B A plus B, ठीक है। ऐसे भी हम लोग लिख सकते हैं, इससे भी हम लोग कोई प्रॉब्लम नहीं है।
हो गेल है रखले रह।
चलिए अब अगला हम लोग नेक्स्ट करते हैं फोर में। अगर हम लोगों का दोस्त x plus ए और x plus B रहेगा, ध्यान दीजिएगा, अगर ऐसा एक्सप्रेशन रहा तो हम लोग कैसे कर सकते हैं?
कहते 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 उहे पैसा मोबाइल कही कि ना ना ना
अगर ऐसा रहा तो हम लोग x x का मल्टीप्लाई कर लेते हैं, x स्क्वायर, ठीक है, फिर प्लस ए और बी के आगे क्या है, प्लस, इसके आगे भी प्लस, तो ए के आगे भी प्लस है तो आप प्लस ए रखिए, और प्लस बी के आगे भी प्लस बी है तो प्लस बी रखिए, और ब्रैकेट, ये तो बाहर है प्लस, ये तो प्लस देना ज़रूरी है, लेकिन ए के आगे क्या था प्लस, तो ए के आगे प्लस कर दिया, बी के आगे प्लस, बी के आगे प्लस, फिर ब्रैकेट यहाँ कर देना है, फिर एक्स प्लस
भैंस तो हमरो से बाजी कहलक भैंस के सेवा नहीं होलै।
प्लस, फिर यहाँ पे आप ए के आगे प्लस और बी के आगे प्लस, और दोनों को क्या कर देना है मल्टीप्लाई, यानी कि plus A into plus B.
हाँ भैंस
तो कुल मिलाकर हम इसको क्या लिख सकते हैं, तो एक्स स्क्वायर प्लस ए और बी का ऐड करके हो जाएगा A plus B into X plus A और बी का ऐड क्या होगा ए बी, ठीक है, ए और बी का गुणनफल प्रोडक्ट क्या होगा ए बी।
हाँ भैंस बाजी हमरो कहै कि भैंस ले आ ले आ हम कहै भैंस के हमें देबै सेवा। खिलावे पिलावे ला धोवे ला के
अगर मान लिया कि ऐसा ही हम लोगों को ऐसा मिल गया, पांचवा एक्स प्लस ए और x minus B, x minus B, तो हम लोग इसको कैसे करते हैं, एक्स एक्स का मल्टीपल क्या होगा, एक्स एक्स का मल्टीपल एक्स स्क्वायर, ठीक है।
आ गाय के रहती थी गाय के बान्ह देबै खूँटा पर देख देख खाए। बंधो बना देती तब ना भैंसिया के।
अब ए के आगे फिर उसके बाद प्लस देना होता है, प्लस दे दिए। अब यहाँ पे ए के आगे क्या है प्लस, तो प्लस ए, बी के आगे क्या है माइनस, तो माइनस बी, फिर ब्रैकेट, ठीक है, फिर इंटू में एक्स प्लस प्लस ए के आगे देना है प्लस और बी के आगे देना है माइनस, और फिर दोनों को क्या करना है मल्टीप्लाई, यानी कि प्लस ए इंटू में माइनस बी।
ना हमनी के घुरवे ला खोल
तो कुल मिलाकर हम क्या लिख सकते हैं इसको, एक्स स्क्वायर प्लस ए में से बी को घटाएंगे तो क्या होगा ए माइनस बी इंटू में एक्स और
बाकी ठीक है करिए।
प्लस माइनस माइनस कितना होगा ए बी। यानी कि आपको क्या करना है ना, अगर ऐसा सिचुएशन रहेगा x plus A x minus B, तो हम लोग ऐसा यूज करेंगे, ठीक है। अगर मान लिया ऐसे रहेगा, पहले में माइनस रहेगा बाद में प्लस रहेगा, यानी कि x माइनस ए और x प्लस बी, अगर इस तरीका सिचुएशन रहा तब हम लोग क्या यूज कर सकते हैं, आप x x का क्या लिख सकते हैं, x x का एक्स स्क्वायर, फिर प्लस देना है, ए के आगे क्या है माइनस, बी के आगे क्या है प्लस, तो यहाँ ए के आगे माइनस है तो आप माइनस ए कर दीजिए, फिर प्लस बी है तो प्लस बी कर देंगे, फिर इंटू एक्स, ठीक है, इंटू एक्स कर दिए, फिर प्लस देना है और फिर ये दोनों का मल्टीप्लाई कर देना है, तो माइनस ए
आ बाजी कहता करला का
into plus B. तो कुल मिलाकर कितना होगा, यहाँ पे देख पा रहे होंगे x square plus minus A plus B into x, और यहाँ माइनस है यहाँ प्लस है, तो माइनस प्लस क्या होता है, माइनस और माइनस प्लस माइनस, तो माइनस ए बी, तो हम लोग को ये लिख सकते हैं, ठीक है।
हाँ।
अगर मान लिया कि ऐसा अगर रहेगा x minus A x minus B, ठीक है, x minus A x minus B, अगर ऐसा रहता है तो हम लोग कैसे करेंगे, तो x और x का मल्टीपल एक्स स्क्वायर, ठीक है, फिर प्लस करेंगे और दोनों के ही आगे माइनस है, यानी कि माइनस ए और माइनस बी, इसके आगे भी माइनस, इसके आगे भी माइनस, और फिर इंटू में x, फिर प्लस करना है, इसका इसका मल्टीप्लाई करना है, यानी कि minus A into minus B, कितना होगा, तो x का स्क्वायर मतलब कि एक्स स्क्वायर, और ये माइनस को अगर हम कॉमन आगे लेंगे माइनस, तो अंदर में बचेगा ए प्लस बी, क्योंकि यहाँ से भी माइनस आगे हो गया, यहाँ से भी माइनस आगे हो गया, यहाँ बच गया क्या, ए प्लस बी इंटू में एक्स, और माइनस माइनस क्या होगा दोस्त, यहाँ पे माइनस माइनस का मल्टीप्लाई हो जाता है प्लस, और ये प्लस और ये प्लस, तो प्लस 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 हो गया, और कुल मिलाकर यहाँ ए बी हो गया।
क्या हाँ मुर्गा बनल बना के केनावा से बनतो है।
तो ये हम लोगों का ये फार्मूला बन जाएगा। तो हम लोग अलग-अलग सिचुएशन देख रहे हैं, आप चीज़ों को हर फार्मूले को आप नोट करते चलिए। फिलहाल हम लोग नेक्स्ट पे आ गए हैं कि अगर मान लिया कि ऐसा सिचुएशन रहेगा, कैसा भाई, सेवन है ना, एट नंबर, अगर मान लिया ए प्लस बी का हॉल क्यू रहेगा तब फार्मूला क्या लगाएंगे, तो ए प्लस बी का हॉल क्यू का फार्मूला होता है A cube plus B cube plus three A B into A plus B, ये भी होता है, या फिर एक और होता है formula A cube plus B cube plus three A B को ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री ए स्क्वायर बी होगा, और प्लस प्लस को मल्टीप्लाई करेंगे तो plus three A B square होगा, ठीक है। तो कुल मिलाकर हम ये भी फार्मूला ऊपर वाला भी इस्तेमाल कर सकते हैं, नीचे वाला भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अगर मान लिया कि हमें ए माइनस बी, जी हाँ ए प्लस बी का हॉल क्यू है, अगर यहाँ पे माइनस रहेगा तो कैसे करेंगे, ज़रा देख लेते हैं। कितना नंबर था यहाँ पे देख लेते हैं, एट नंबर। यहाँ चलिए हम लोग पढ़ते हैं नाइन नंबर से, ठीक है। अगर मान लिया कि ए माइनस बी का हॉल क्यू रहेगा तब क्या फार्मूला बनेगा, तो ए माइनस बी का हॉल क्यू का फार्मूला होता है A cube minus B cube minus three A B ब्रैकेट में ए माइनस बी, ठीक है।
अलगा हो तोरा से।
या फिर हम इसको एक और लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, तो A cube minus B cube minus हो गया और थ्री ए बी को ए से गुना करेंगे तो थ्री ए स्क्वायर बी और माइनस माइनस क्या हो गया, plus three A B square. तो कुल मिलाकर हम लोगों का ये हो गया ए माइनस बी का होल क्यूब, ठीक है। अगर मान लिया कि अगर हम लोगों को कुछ इस तरीके से आ गया, नंबर टेन क्या आ गया जरा देख लेते हैं।
बाबू। पा,
यहाँ पे अगर इस तरीके से रहा A cube plus plus B cube plus C cube minus three A B C, ठीक है।
हाँ हो। पापा कन police मारे हैं। हाँ।
अगर फार्मूला अगर ये ऐसा रहेगा कि A cube plus B cube plus C cube minus three A B C बराबर क्या होगा, तो इसका फार्मूला होगा A plus B plus C, ठीक है, ब्रैकेट कर देना है, ठीक है, फिर A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A, ठीक है।
पापा कन पुलिस मारे तो लिया हाँ। गाड़ी ले जहाँ न बैठा के लिया हाँ। हाँ। हाँ हो।
इसमें एक कंडीशन होता है दोस्त, ये फार्मूला जो लिखे ना आपको याद रखना होगा, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का फार्मूला कितना होता है, A plus B plus C और A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A, ठीक है।
हाँ। गाड़ी लेके आवा लिया चला। हाँ हो।
तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो अगर यहाँ पे here, here A plus B plus C का वैल्यू जीरो हो जाता है, here if अगर A plus B plus C का वैल्यू जीरो हो जाता है तो हम यहाँ पे क्या, क्या लिख सकते हैं, A cube plus B cube plus C cube is equal to sorry minus three A B C is equal to three A B C formula होता है। अगर देखिए हम ये आपका बताना चाह रहे हैं कि ये तो फार्मूला होता है भाई ना, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का फार्मूला क्या होता है, A plus B plus C bracket में A square B square C square plus में minus A B minus B C minus C A, ठीक है।
हाँ। जाके करता जाके करता he.
अगर इसमें A plus B plus C का वैल्यू अगर जीरो हो जाएगा, यानी कि इसके जगह पे जीरो, तो जीरो से इस सबको मल्टीप्लाई करेंगे तो पूरा जीरो, और इधर minus three A B C है, उधर जाएगा तो थ्री ए बी सी बन जाएगा। तो कुल मिलाकर अगर बात किया जाए तो A cube plus B cube plus C cube का बराबर थ्री ए बी सी कब फार्मूला होता है, जब A plus B plus C का मान जीरो होता है तो, ठीक है।
हाँ।
ये फार्मूला होता है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और सबसे इम्पोर्टेंट फार्मूला है ये A cube plus B cube plus C cube का, कि A cube plus B cube plus C cube बराबर थ्री ए बी सी कब होता है, जब A plus B plus C का वैल्यू ज़ीरो हो।
जाना है। जाना जैसे तब ना सुनेगा।
और किस फार्मूला से, तो ये हम लोग का फार्मूला है A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का। A plus B plus C bracket में A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A, ठीक है। चलिए फिर नेक्स्ट देखते हैं number eleven formula. Eleven number formula में अगर ऐसा कुछ रहेगा जैसे A plus B plus C के होल स्क्वायर, ये सभी ट्रिक पे है, देख लो भाई, ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस, ठीक है। अगर मान लिया जाए कि a plus B plus C का होल स्क्वायर रहेगा, या फिर हम बोल सकते हैं कि a plus B minus C का होल स्क्वायर रहे, तो क्या क्या फार्मूला होगा, a minus B minus C का होल स्क्वायर रहे तो क्या फार्मूला होगा। अगर मान लिया a minus B plus C का होल स्क्वायर रहेगा तो फार्मूला क्या होगा। अगर मान लिया a plus
आए बे गाय दियाऊ
minus A plus B plus C का होल स्क्वायर रहेगा तब कितना फार्मूला होगा, ठीक है। अगर मान लिया कि ऐसा रहेगा minus A minus B minus C का होल स्क्वायर रहेगा तो क्या फार्मूला होगा। अगर मान लिया कि ऐसा रहेगा minus A plus B minus C का होल स्क्वायर रहेगा तो क्या फार्मूला होगा, ठीक है।
आए
अगर मान लिया कि ऐसा रहेगा minus A minus B plus C का होल स्क्वायर रहेगा तो क्या रहेगा, ठीक है।
सुतल होते भाई।
अच्छा, मतलब कि इतने तरीके से हम लोग सीख सकते हैं। A plus B plus C हुआ, A plus B minus C हुआ, A minus B minus C हुआ, A minus B plus C हुआ। सब में देखिए माइनस प्लस का अंतर है। यहाँ पे minus A plus B plus C हुआ, minus A minus B minus C हुआ, minus A plus B minus C हुआ। सब में अंतर है, देख लीजिए प्लस माइनस का। यहाँ माइनस है, माइनस बी माइनस ए, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है कि दोनों माइनस में हो और ये प्लस में हो, जैसे मान लिया, यानी इतना ही हो सकता है फिर हम लोगों का, और तो कुछ नहीं, प्लस माइनस चेंज हो सकता है ना, यानी कि कुल इस तरीके से हम लोगों का हो सकता है।
सुत गेल होता।
और इसको हम लोग कैसे याद रखेंगे चलिए देखते हैं। देख पा रहे हैं ये टोटल आठ तरह का फार्मूला होता है, ज़्यादा नंबर दे दिए थे कोई बात नहीं। तो ये आठ तरह का फार्मूला सबका देख लीजिए, देख लीजिए ध्यान से, स्क्वायर है, स्क्वायर है, स्क्वायर है, लेकिन अंदर में प्लस माइनस का चेंज रहता है। तो इसका एक याद करने का बहुत बढ़िया ट्रिक है। क्या ट्रिक है ज़रा ध्यान से समझिए। यानी कि कोई भी अगर इस तरीके से आए, तीन ठो रहे नीचे बीच में प्लस माइनस किधर भी रहे हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर उसका स्क्वायर है तो सबसे पहले कुछ भी रहे A square plus B square plus C square जोड़ देना है। यहाँ पे A square B square C square जोड़ दिए, यहाँ पे A square B square C square जोड़ दिए, A square B square C square जोड़ दिए, A square B square plus C square जोड़ दिए, A square plus B square plus C square जोड़ दिए, ठीक है। यानी कि हम ये कहना चाह रहे हैं कि अगर कुछ भी रहे दोस्त, यानी कि यहाँ बीच में प्लस माइनस कुछ भी रहे, ये तो शुरू में बोलना ही है A square plus B square plus C square, ठीक है। अब आपको क्या करना है, उसके बाद ए और बी को गुना करना है। देख लीजिए, अगर मान लिया कि ए है बी है और सी है, तो पहला बार में आपका गुना करना है ए बी के साथ, फिर ये पहला बार करना है, ठीक है। फिर बी और सी का गुना करना है दूसरी बार, और ए और सी का गुना करना है तीसरी बार, यानी कि तीन बार अब गुना करना है, पहले ए बी, फिर बी सी, फिर ए सी। और जानते हैं ना, प्लस प्लस मिलकर प्लस होता है, माइनस माइनस भी होता है प्लस, मल्टीप्लाई, प्लस का और माइनस का मल्टीप्लाई माइनस होता है, माइनस और प्लस का मल्टीप्लाई माइनस। तो इसी तरीके से हम लोग यहाँ पे भी करेंगे। क्या करेंगे, A A plus B plus C का whole square, A square plus B square plus C square. अब यहाँ पे क्या बनेगा, प्लस ए, ए और बी का गुना करना, तो ए के आगे भी प्लस है, बी के आगे भी प्लस है, तो plus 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 A B का गुना कीजिएगा, तो ए बी नहीं लिखना है, सब में टू ए बी लगा के लिखना है, ठीक है, टू ए बी। फिर बी और सी का मल्टीप्लाई क्या होगा, तो बी के आगे प्लस, सी के आगे प्लस, तो plus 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 two B C, ठीक है। और फिर ए और सी का मल्टीप्लाई करना है, तो ए के आगे प्लस, सी के आगे प्लस, तो plus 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 two A C, ठीक है। उसी तरीके से अगर ऐसा सवाल रहेगा तो सबसे इसका पूरा फार्मूला अब क्या हो गया, A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two A C, ठीक है। अगर मान लिया कि अगर यहाँ पे ऐसे रहे तो सबसे पहले तो A square plus B square plus C square बोलना ही बोलना है, लेकिन अब ए और बी का गुना करना है तो ए के आगे प्लस बी के आगे प्लस, तो plus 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 two A B, ठीक है। और फिर बी के आगे भी प्लस है, सी के आगे माइनस है, तो plus minus minus two B C, two लगा देना है। फिर इसके आगे प्लस है, इसके आगे माइनस है, तो plus minus minus two A C, ठीक है।
इसके आगे, इसके इसमें देखेंगे तो ए के आगे भी प्लस है, बी के आगे माइनस है, तो प्लस माइनस माइनस, तो यहाँ हो जाएगा माइनस टू ए बी, ठीक है, टू तो सब में लगाना है, और बी के आगे माइनस, सी के आगे माइनस, तो माइनस माइनस प्लस, तो plus two B C, C के आगे माइनस, ए के आगे प्लस, तो प्लस माइनस माइनस कितना हो गया टू ए सी, ठीक है। इसमें अगर आप देख पा रहे होंगे तो ए के आगे प्लस, बी के आगे माइनस, तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा टू ए बी, इसके आगे माइनस, इसके आगे प्लस, तो minus plus minus plus minus two B C, ठीक है। और ए और के आगे प्लस और सी के आगे प्लस, तो ए और सी का गुना करेंगे तो प्लस टू ए सी बोलिए चाहे सी ए बोलिए, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो इस तरीके से हम लोग सबका फार्मूला आगे वैसे ही बना सकते हैं, ठीक है। जैसे मान लिया कि A minus B plus C का होल स्क्वायर है, तो इसका क्या बनाएंगे हम formula, A square plus B square plus C square minus two A B minus two B C plus two A C, ठीक है। यानी हम लोग जो है सबके पहले तो A square plus B square plus C square बोलना ही बोलना है, इसके बाद क्या करना है उसको देखकर हमें बोलना होगा, उसका गुना करना है। जैसे इसका फार्मूला कोई बोलेगा कि minus A plus B plus C का होल स्क्वायर का फार्मूला बताओ, हम क्या बोलेंगे A square plus B square plus C square, इतना बोल के बाद स्टॉप हो जाना है। फिर क्या करना है, ए और बी का गुना करना है, तो ए के आगे माइनस, इसके आगे प्लस, तो minus plus minus two A B, फिर बी के आगे प्लस, सी के आगे प्लस, तो plus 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 two B C, फिर ए के आगे माइनस, सी के आगे प्लस, तो माइनस प्लस माइनस कितना टू ए सी। उसी तरीके से इसका फार्मूला बनाना होगा तो क्या करेंगे, minus minus plus two A B, B और सी का गुना करेंगे तो माइनस और minus, minus minus plus two B C, A के आगे माइनस, सी के आगे माइनस, तो माइनस माइनस प्लस, तो प्लस टू ए सी। तो कुल मिलाकर यहाँ पे हम लोग को फार्मूला इसका क्या बन गया, A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C. आप देख पा रहे होंगे सर पहला फार्मूला का भी तो वही है, तो हाँ पहला फार्मूला रहे चाहे ये फार्मूला रहे, दोनों का हम लोग को फार्मूला सेम ही बनेगा, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए। फिर अगर ऐसा फार्मूला मिल गया minus A plus B minus C का होल स्क्वायर, तो A square plus B square plus C square, A के आगे माइनस बी के आगे प्लस, तो minus plus minus two A B, इसके आगे प्लस इसके आगे माइनस, तो plus minus minus two B C, इसके आगे माइनस इसके आगे माइनस, तो माइनस माइनस plus two A C, ठीक है। इसके बाद अगर देखा जाए तो ए और बी का गुना करना है तो इसके आगे माइनस, इसके आगे माइनस, तो minus minus plus two A B, B के आगे माइनस, सी के आगे प्लस, तो minus plus minus two B C, A के आगे माइनस, सी के आगे प्लस, तो minus plus minus two A C. तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो हम लोगों का ये आठ फार्मूला जो है ना, फार्मूला पे आधारित है। तो आपको अगर अगले एक्सरसाइज को अच्छे से समझना है तो इन फार्मूला को याद रखना पड़ेगा। सिवाय इसके पहले भी हम लोग दस फार्मूला पढ़े, यानी कि टोटल अभी हम लोग आठ अठारह फार्मूला पढ़े। आप इन चीज़ों को अच्छे से नोट कर लीजिए और याद कर लीजिए, और फिर हम लोग अगले क्लास में इन फार्मूला को हम लोग इस्तेमाल करना सीखेंगे और फिर देखेंगे कि इस्तेमाल कैसे किया जाता है। एग्जाम्पल्स के भी क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्यूशन करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।